वनिता विश्राम कॉलेज ना प्रोफेशर डॉक्टर अनामिका है सेवा किया कार्या मा पगलू पाड़ी प्रध्यापी का साथ सामाजीक कार्य करपण बनी गया छे विचेबल वैल्पफर ट्रस्ट मा दिव्यांग बाड़ोकोंनी सेवा करता शिक्षकोंने पर्खे आवी शिक्षिकाओनी सेवा माटे अनामिका जीए लोकोंने प्रेणादाई संधेशो पूरो पाड़ी हो छे आपका नाम? मेरा नाम प्रोफेसर अनामिका तलेसरा है अब कौन सी कॉलेज या कौन सी स्कूल में प्रोफेसर हो? मैं वरीता विश्राव विमन्स कॉलेज अनामिकाओनी सेवा करने का विचार कैसे आया? यह विचार जब मेरा अपना बेटा पैदा हुआ और उसको जब मैने अपने जीवन से संगर्श करते हुए देखा बच्चे जिसे के आप disabled कहते हो उसका dis निकाल दीजिए able बना दीजिए बस इसी सोच और विचार के साथ शुरूर हुआ आज मैं आपने सुना है कि आप Divyaan School है वहाँ पे उसके बच्चों को जो पढ़ाता है वो teacher का ध्यान आप रखते हूं तो वो किस तरह से रखते हूं और क्या है वो पूरी मैटर है आपका कहना सही है पर मुझे लगता है कि सेवा पूरी नहीं कर पाती हूं पर जितना भी मुझे समय मिलता है और जैसे मेरे विचार आते हैं तो मुझे लगता है Divya Roop Divyaan है वो तो हम उनकी देखबाल करी रहा है पर उसके साथ में जो उनकी देखबाल करता है अगर हम उस पे और ध्यान देंगे तो शायद वो हमारी भगवान की पूजा शायद और मन से और दिल से करेंगे आप आज वचन देखे जाएए कि आप Divyaan बच्चों के साथ Visible Ralfa Trust के बच्चों के साथ का नाता कभी नहीं दोड़ेंगे बिल्कुल दिदी मेरा आपसे ही नहीं मेरा अपने आपसे भी ये वचन है ये प्रॉमिस है ये एक ऐसी चुनोती है जिसको मैंने स्विकार किया है और पूरा प्रयास करूँगी कि जब तक इस शरीर में जान रहे सासे रहे प्रबू ऐसी शक्ती मुझे दे कि मैं इनकी सेवा कर सकूँ मैं इनको देव स्वरूफ समझती ही नहीं हूँ मैं इनको अपना अंग समझती हूँ इसलिए प्रतिग्या तो दीदी उसी दिन लोई ली थी जिस दिन यहां पर कदम रखे थे आपने ये बिवियाओं बच्चो की पूरी पार साला होस्टेल सब देखा तो उसके बारे में अब क्या कहोंगे मेरे पास इस बात को दोहराने के लिए शब्द बहुत कम है हमारी शायद गुजरात में छोड़िये पूरे हिंदुस्तान में आपको इतनी अच्छी संस्ताने ही मिलेगी जो बच्चो की एक एक छोटी छोटी रिक्वाइरमेंट का ध्यान रखती है न केवल खाने का, पीने का, कपड़ों का, ओडने का, उनको शिक्षा देने का, उनको गुमाने ले जाने का, उनको रिक्रियेशनल आक्टिविटी देने का उनको एकदम साधारन बच्चों के जैसे जीवन जीने का मौका यहां मिल रहा है हर जगे आपको ramp की सुविधा मिलेगी हर जगे उन बच्चों को साथ ले जाने वाला मिलेगा ऐसी नीसवार्त सेवा इस मंदिर में ही हो सकती है यहां कन्यू भाई की तेले की स्कूल में ही हो सकती है इसके लिए कोई शब्द ने हैं मैं उनको salute करती हूँ, उनकी spirit को सलाम करती हूँ अब दिव्यांग दिश चनल के माध्यम सिदर सबको क्या संदेशा देना चाहती हो संदेश बहुत क्लियर है जो भी इसे देख रहा हो वो इसको दिल से अपना ले दिल से अपना और एक बार ये कह दे कि ये दिव्य मेरे अपने है मेरे अपने है मेरे अपने है Thank you so much मैं दिव्यांग निस साते बात करवाब Thank you so much